क्या आप बाजार जा रहे थे? इस sentence की English जानेंगे आज के इस Hindi to English translation video में। तो चलिए हम इसे English में translate करते हैं। अंत में है रहे थे। यदि sentence के अंत में क्रिया के साथ रहा था, रही थी, रहे थे आता है, इस तरह का sentence translate होता है pastcontinuous tense के नियम से। ये interrogative sentence है, तो pastcontinuous tense के interrogative sentence को English में translate करने का स्ट्रक्चर होता है जो क्या से शुरू होता है। इस तरह के interrogative sentence में क्या की English नहीं लिखते हैं। पहले हेल्पिंग वर्ब, इसमें हेल्पिंग वर्ब रहेगा वर, उसके बाद सब्जेक्ट आपकी English you, उसके बाद वर्ब का आईएनजी फॉर्म, वर्ब है जा रहे थे। जाना की English गो, गो का आईएनजी फॉर्म गोइंग, उसके बाद जहाँ भी जाना हो उससे पहले टू लगाते हैं। यहाँ पे है बाजार, बाजार को English में कहते हैं market. Were you going to the market, क्या आप बाजार जा रहे थे, इसकी English है were you going to the market. यदि यह sentence हो, क्या आप बाजार नहीं जा रहे थे, were you not going to the market, were you not going to the market. तुम बाजार क्यों जा रहे थे, ये W H word interrogative sentence है। पहले डब्ल्यू एच वर्ड यानी क्यों की English पहले why, why were you going to the market, तुम बाजार क्यों जा रहे थे। Why were you going to the market, तुम बाजार क्यों नहीं जा रहे थे। Why were you not going to the market. या फिर यदि यह sentence हो, तुम बाजार कब जा रहे थे, तो ये भी W H word interrogative sentence से पहले कब की English when, when were you going to the market, तुम बाजार कब जा रहे थे। When were you going to the market. तो दोस्तों मिलते हैं इसी तरह के और भी hindi to english translation के नेक्स्ट video में नए sentence प्रैक्टिस के साथ। तो अभी तक channel पर नए हैं तो channel को सब्सक्राइब करें ताकि आगे भी आपको इसी तरह के छोटे-छोटे hindi to english translation practice video मिलती रहे, ताकि आप कम समय में आप हर रोज़ प्रैक्टिस कर सकें। Thank you for watching.